पता नहीं अब ए टीटू जरूरी थोड़ना है कि पता नहीं के बाद यही गाना आता है यार कुछ और भी कह सकता है इंसान यार तू और जगा मत गुष्णडा कर इस गाना को छोड़ो पता नहीं मैंने क्या सोचकर यह मूवी देखनी शुरू की मेरा अमन कर रहा है कि कास इस मूवी को देखने से पहले मैं इसका ट्रेलर देख लेता नमशकार दोस्तो इस वीडियो में बात करने वाला हूँ इस मूवी के बारे में यह एक नेट्रिक्स पर आई कॉरियन मूवी है तो अब इसकी कहाने के बारे में बात करते हैं एक व्यक्ति होता है करीबन 45-50 साल का यही जो मिस्टर चार्ज इसका नम है इसका देखो पूरा नम है लेकिन मैं इसका प्यार से चाहिए कहूँगा तो इसकी जो एज है वो 45-50 साल है मतलब इसी के बीच में है और जब यह जवान्त होता था तो एक बहुत अब फेमस एक्टर हुआ करता था पच्छी साल तक फेमस रहा था लेकिन जैसे जैसे इसकी एज बढ़ती गई इसको साइड में करते गई साइड में करने का इंडा सैंस कि यार इसकी जगा पर कोई और एक्षे अच्छे एक्टर आगे उन्होंने इसकी जगा ले लेकिन ये अपनी एक कालपनी और एक वहम की दुनिया में रहता है इसको लगते है कि यार इसी की चलती है हर कोई इसी कोई उसमतलब सुनता है और यह अभी भी बहुत जादा फेमर्स है लेकिन ऐसा नहीं है अब होते हैं ऐसे काफी सारे लोग जिनकी एज तो बढ़ जाती है लेकिन उनकी बुद्धी शायद उतनी ग्रो नहीं हो पाती है उनको यह एक्सेप्ट करना जाए कि भाई साथ यह मैनेजर होते हैं इतना जूट बोलते हैं इतना जूट बोलते हैं ये मैनेजर मुद्ध इस इंसान को एक सचाई तक निवन बताती कि लोग इसके पीठ पीछे क्या पोलते हैं जो मेडिया रॉ creeping पहर की कोई भी चीज इसके पास आई नहीं पाती थी असलिए ॅश पता चलते कि वो मीडिया में या फिर बाहर की दुनिया में कैसा करता है तब तक यह नहीं पता चलेगा तो वह अपनी रियालिटी को स्विकार नहीं कर पाएगा अपने आपको सुधार नहीं पाएगा तो अब इसमें जब कहानी आगे बढ़ती तो मिश्टर चा जो है वह ए साथ में इसका एक चोटा कुटा भी होता है लेकिन नहीं इस महास्य को अपनी प्यारी है जो जादा प्यारी है इसे जान से जादा प्रिपारी है इसे लगा किया अगर इसने रेस्क्यू के लिए लोगों को बुलाया तो मीडिया भी आएगी पुलिस आएगी, सारे लोग आएगे, तो इसकी इमेज जो है, वो लोगों के सामने बिलकुल बद्दाम हो जाएगी, अपनी इमेज को लेकर, मतलब ये इंसान जान तक देने को तयार हो गया, बड़ थोड़ी बड़ जब इसको अकल आती है, तो अपने कोई मुवी देखनी पड़ेगी, अगर इस मुवी के जॉनर की बात करों, तो ये कॉमेडी मुवी है, देखो यार, इस पूरी मुवी में, सिर्फ एक ही सीन पे मुझे हसी आई, या कहूं एक ही व्यक्ति के द्वारा मुझे हसाया गया, वो जो था एक मैदान में अपनी गाड़ी लेके आता था, भाई साब, इतनी जबरदस्त उसकी ड्राइविंग स्किल, मुझे लगता है कि उस इंसान की गाड़ी में ब्रेक नाम की कोई चीज नहीं है, जब भी उसमें इसमें क्या मज़ा है, देखो, जब यह आप मुवी देखोगे, तभी फिल करोगे, हाँ, एक्चुल में वो चीज क्या थी, उस सीन को देखकर, जितनी वी बार उसरे एंट्री की ना, मेरा पेट दर्द होने लगया था हसंस के, अब जो इस मुवी के जो वीक पॉइंट है, उसके बारे में बात करूँ तो सबसे बड़ा वीक पॉइंट इसकी स्टोरी है, यार इतनी ज़्यादा वीक स्टोरी है, हम इससे connect तक नहीं हो पाते हैं, फिर इसके बाद बात करें कि इसमें जो कॉमेडी का जोनरी रोने डाला है वो बहुत ज़्यादा वीक है, एक दो सीन के उपर हसी आएगी, बाकी पूरी की मुवी जो है, निल बटे सरनाटा है, और जब यह मुवी खतम होती है, तो मैं यह सोच रहा थे है इसका मतलब क्या था? मतलब, in the sense कि कोई मुवी होती है, तो उसका मकसद तो यह होता है, या तो हसाए, या फिर वो मतलब कोई मैसिज देख के जाए, लेकिन यह तो दोनों में फेल हो जाती है, लेकिन एक चीज़ में जुरूर पास होती है, इरिटेट करने में, मेरी तरफ से इस मुवी को मैं देना जाओंगा, 3.5 out of 10 star, अगर किसी ने यह मुवी देख रहे हैं, तो प्लीज कोमेंट करना कि आप लोगों को यह मुवी कैसे लगी है, अगर झाल